माया रांग बेरांग करत प्राम मोह कै उब गुबार परियो हैं इता गब अकाश ना मावत बिष्टा अस्त क्रिम उदर परियो हैं माया रांग बेरांग करत प्राम मोह कै उब गुबार परियो हैं इता गब अकाश ना मावत बिष्टा अस्त क्रिम उदर परियो हैं दाह देशताए महां बिख्या को पारतान छीन अगयान हर्यो हैं जोबन बीत जरा रोग ग्रस्यो जामदूतन डान मिरत मर्यो हैं अनिक जोन संकट नरक पुंचत सासन दूक गरत गर्यो हैं पीम पगत उदरें से नानक कर किर्पा संत आप कर्यो हैं पनिक जोन संकट नरक पुंचत सासन दूक गरत गर्यो हैं प्रेम पगत उदरें से नानक कर किर्पा संत आप कर्यो हैं वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते परमस्नमान योग दीन दुनी दे मालक तान तान गरू गरंसा महरा सचे पादशा जी दे सजे होई पावन दरबार दियां हाजरियां परदियां होयां आप स्रबत संगत ने बड़े ही अदब प्यार सतकार सहत गुरू सवारियां पासो महराई दी अमरत मई पावन बानी दा कीरतन शरबन कीता है उपरंत तान तान गरू अरजंसा महराजी दा उचारं कीता गुयां मुकवाक सवया जिस दा पाठ आप जी ने दास पासों सुनिया है हुजूर दा उचारं कीता गुया एप आवन उपदेश गुरू गरंद साहिब महराजी दे मुबारक अंक 1388 उपर सुभाई मान है महराज बक्षिश कर दे हुए उपरमाँ देने हे मनुख माया दे पियार अते अनेका ही तमाशेयां दे हने रे खूवेच तुन डिगा होया है इस दियां दो वजा हन दो कारण हन पहला है परम और दूजा है मोग गुरू गरंसा महराज दी पावन बानी जीवन नू सेध देन दा मारग है यों कह लईए के जीवन दे फलस्वेदी गल गुरू गरंसा महराज दी मुबारक बानी साठे नालसांजेयां कर दिये मनोख आपने जीवन नू एस संसार वेच जीऊंदया हुया के में उचेरा जी सकता है के में सचेरा बन के रह सकता है संसार दे पदा अर्था अंदर आपने जीवन नू के में मान सकता है सही अर्था दे अंदर इस दी गल तानुगरू गरंसा महराज समझाँ देने जीवन दी इस खेट नू समझन वास्ते साथ गुरू महराज वक वक तरीकयां दे नाल अपना उपदेश वको वकरे परतीक वर्त के उदारना वर्त के सानू दर्साउन दी कोशिश कर देने तांकि असी आपने इस जीवन दे प्रती सुचेत हो के रह सकिये जागद्या हुया असी आपने जीवन नू चेतन हो के जियू सकिये महराज के इन्दे दो बज़ा हम जिस करके तू बहुत ही तमाशे आंदे अंदर चस्के आंदे अंदर उल्ज जानदा है और एक हनेरे खुवेच हनेरे खुदा अर्थे पी जिसे चार शुखेरे अंद कार है हनेरे खुदा मतलब जिसे तुरी कोई वाज सुन वाला नहीं तू ऐसी जगा दे उते एहो जे जीवन जी रहे हैं मौनो दूंगी खाट वेच डिगा हुए है तो खुख खाते वेच डिगन दा पाव एह उंदा है पी निवान वाल जा रहे हैं तू नीमे पासे जी रहे हैं असी अक्सरी प्रतीक वर्त दे आम उदारन पी असी ते नहीं सी सोचया भी तू एनना डिग भी सकना है जां किसे मनोख दे करतावनों वेख के असी ए उस दे लई बोल वर्तों दे वेच लेऊंदे यां पी तू एतना खुच डिग पमेंगा सानू नहीं सी पता खुच डिगन दा मतलब हुंदा है नीमा किरदार बना लेना नीमा जीवन जीवन जीवना अउगणा नाड ऐबा नाड पर जाना उन्हों असी कहिने या बन्दा खुच डिगया हुए है जासी कहिने ये ता बन्दा डिग पे है ये ता गिर गे है सत्गुरु महराज होगी परतीक ने अपने शब्दा वेच वर्त देने पी तो ता हने रे खुच डिग गए पावे पी जित्थे चार्श पे रे हने रही हने रह तो इनना अग्यांता करके इनना नीमा चला गया है इनना पत्र वेच चला गया है तेरे पल्ले कोई गोण कोई किरदार नहीं रह गया तो अपना जीवन मनुखी सुबा गवाले अग्यांता दी खडवेच देखे ते एस अग्यांता दी खडवेच देखके तो माया दे रंग दा अर्थ उन्दा प्यार बरंग दा अर्थ उन्दा है तमाशे कई किसम दे तमाशियां दे वेच तेरा मान उल्जिया होया है उन सत्गुरू दातार दी आकदे दो कारण प्राम मोग है परमदा अर्थुंदा है तो लेखा हनी राव है चार शफेरे बार रसी पाई होई है ते मनोक नू इमे लगया पी जिवें साप है उनने रोड़ा पाया सारे चार शफेरे सारे नू डार पैदा होगया पी साप है साठे का अरदे अंदर सियाने बज़र्ग ने आकए भी पहला कोई दीवा बती कोई लाइट ते बाड़ो पताते लगे जदो लाइट आउन कीती चानन कीता बता लगया भी ये ते रसी पाई है उन उस सारे होदे वालव एक रहे सान तू बेवज़ा का तो रोड़ा पाया सारे नू ड्राके राके रहेता हो करें लगया मैं की करदा मैं नू जे में दिसे है भैं हूं में कह दिता है उन है रसी नजर आउन दिये साप क्यों पला क्योंके हने रेदे कारण नजर नू तो खा पया जो वखाई दिता जो प्रतीत होया मनुक नू मैसूस होया वही उनने कहना सी गुरू गरंसा माराजी आख दे माद वे क्या कही है प्राम ऐसा जैसा मानिया है होय न तैसा परमदी प्रबाशाई ये अपि जे हो जे असी किसे चीज नू मन के बैग है उन हो जी है नहीं असी पुलेखा खा गए उन्नो समझन दे वेच वेखन दे वेच चीज कोई हो रहे नजर कोज हो रा रहे है इन्नो पुलेखा क्या जाना है परम कहीं देने ने नू गुरू गरंसा माराई भी बाणी दे अंदर अन्न सद्गुरू महराज जी उदारन देने बाणी दे अंदर ए उदारन बड़ी वार वरतों में चाहिए मिर्ग मिर्ग केंदेने हिरननो हिरन दीते मारू थल दी उदारन पी हिरन नो प्यास लगी ते ओना चार शुपेरे मुँ जोक के वेख दाय पी किदरे पानी है मारू थल दे जिते रेती रेत है चार शुपेरे उच्छी उच्छे टिबे ने रेत दे दुपेर दा समय तो उपदे नाड गर्मी दे नाड बेहाल होया हिरन नजर दड़ाउ दाय प्यास दे कारण पी के ते पानी होवे ते मैं पी लमा उनने दूर जदों विख्या थे उन्हों नजर प्या पी पानी है पानी लिश्क रहा है उद नो पजया दा उड़ा पर कमा दी गाले सी भी जन्हों दड़ रहा सी ना पानी उननो अगे नजर आरहा सी इसकर को दड़ द़ी तो रहा गया पी मैं शेती पांच जामा ते प्यास दूर कर ला मा और इन्हा कूँ दोड़िया पी सरीर दी रहें दी खुन दी अनर्जी ताकत भी खत्म हो गई गर्मी नाड बे हाल प्यासा आकर दाम टुटेया ते डिग गया मर गया पर सोचन वाली गाल सी कि जनना उदा उड़ेया पानी दे थोड़ा बहुते नेड़े पहुंचदा पर नहीं पहुंचेया क्योंके पानी उते है ही नहीं सी सूरी दिया किरना दे नाड तोप दे नाड दूर रेत दा एक टिबा लिश्क रिया उस पासे वाल दोड़ेया चलेया जा रहे है उननों नजर आया भी जे में पानी लिश्क रहे है प्यासे नूं पानी नजर आया लिश्क रहा सी रेत दा उच्चा टिबा तोप दिया किरना दे नाड सूरी दिया किरना नाड तोप नाड चानन नाड इनु गुरु गुरंसा महराज जी आखदे ने कैसा परमे परमदे वेची पजा जा रहे है परमदा परम पुलाया ये इस करके साथ गुरु ने शब्द वरते है केंदे म्रेग तृष्णा गंधर्ब नगरंग दुरुम शाया राच दुर्मता कोई रोखदी शानु पढ़के खलो सकते कोई आखे द्रखदी शानु मैं फढ़ लमा ते एती रह जाएगी परशामे कदे हथा वेच नहीं हो दे ते परशामे अनु कदे फढ़या नहीं जा सकता कंट्रोल नहीं कीता जा सकता पर शामे का दे कंट्रोल वेच नहीं हुंदे तानु गुरू अर्जन सामाराज जी आख दे ने सैस करेती सलो के गुरू अर्जन साब जीदा उचारन कीता के दे मिर्ग तरिशना गंधर्ब नगरंग जी में मिर्ग दे काबू वेच नहीं आया पानी क्योंकि जो है ही नहीं हो ओंदा के थो है काक नहीं सी पले खासी है कुछ और नजर कुछ और आया साथ गुरू महराज के दे गंधर्ब एक मिथी ओई नगरी पुराना दे वेच लिखे है इक आपनी नगरी वे साल इसी हरी उनु गंधर बनगरी केंदे ने तर तीते असमान दे विचकार गुरू गरंच सामाराज केंदे जी में ओधी कोई होध नहीं ना एक में थे तीसरी उदा अरन देती कें दे जे में द्रम शाया द्रक्त दी शान रोक दी शान ओदे पर शामे नो कदे कोई पड़ सकते बंदा ओस पर शामे नो पैर थले राके आके उनता है मेरे काबू वेचे किदरे नहीं जाएगा पर जो जो सूर चकर काट रहे है तरती चकर काट रहे है तेओं तेओं ओ परशामा बदलदा जाना है ओ काबू च नहीं आ सकता यूदार न देके सत्गरू जी समझाओंगे ने की उ लिखे वासफए हुए हेरन दे काबू ते कंट्रोल वेच पानी आ सकया की द्रखत दा परशामा मनोख भड़ सकता है नई इसे तरह गुरू गरंच साह महराज किंदे हे मनोख तेरे मान वेच भी अनेका ही पर मोनगे जड़े साच नहीं ओने तेरे वेच भी अनेका ही ऐसे ख्याल ओनगे कुछ ऐसा कुछ कंट्रोल करनदे तेरे अत्वे चाण क्योंकि तु पुलेखे वेच जीरे है ये जीवन दी गाल गुरू गरंच साहब कर दे तू कदे सोच दे हैं पी सोख मिल जाएगा बारो मैनों जे मैं आ कम करा जे मैं फलानी जगा ते जामा जे मैं आ तर्म कर्म करा मैनों सोख मिल सकता है गुरु कहीं देने एदों वटा पूलेखा और की हो सकता है कदे आपने आप वेच चात मार के तो वेखी नहीं पी दोख भी तेरी वज़ा करके है ते सोख भी तेरी वज़ा करके तो इनूं मिल सकता है सुखी होना जान आउना ये बहुता तेरे वास वेचे ये ठीक है बारों मी लोक सानूं परेशानियां खड़ियां कर देने दुखी कर देने साड़े जीवन चो रुकावटा हो दियाने पर ए रुकावटा ता रैंड गी रैंड गी रैंड गी आई उज़ नामी हाने सब कोज है पर गुरु साब अगली गल कर देने कर देने ये ता है तो वे इनन उपड़के बैठा रही ने पर एक गल याद राख सुखी होना है के नहीं होना ये तेरे वास वेचे बहुत कोज कुर्बानी ये थे आके गल कर दी है पी तेरे वास्वेच बहुत कोज है दुखी ओना मी तेरे वास्वेच चे ते सुखी ओना मी तेरे वास्वेच चे क्यों पला क्योंके गुरु गरंच साब केंदे ने जीवन जीवन दा एक टांग है जेता तेरे मानदी वस्ता ओवे उची सच्यारी तूँ ओवे गुरू दे ग्यान नाड़ अपने जीवन उचेरा कर लें प्रैक्टिस कीती ओवे इस गल्दी फिर ता प्यारे आपामे उल्जना बहुत ओन तेरे हासा तेरी खुशी कोई तैथों खो नहीं सकता जेत अधी कलाच जी रहे हैं चिनता जी रहे हैं जेत तेरे अंदर ओ जीवन नई जड़ा गुर्मत कहीं दी है फिर तेरे इन्हों सुछता बहुत मेर जाना फिर तेरे मथे तों वाटण नहीं लेना तेरे दोखनों को दूर नहीं कर सकदा चलेया तू जित्वे मरजी जाएं फिर ते इनु को सुखी भी नहीं कर सकदा उन्हें जेड़ी ये गालक कही है ना गुरू ते एक बादर माराज सचे पाध्षान भी जो नार दोख मैं दोख नहीं मानने उन्हें को काणी नहीं है पि बादर माराज नहीं कह देती है ये सही माइनिया वेचे कि जीवन दी गाले पि दोख तकलीफ़ा उलजणा सब कोज़ है पर मनोख दोख नू मानदा नहीं मानदा दार तो चड़ दी कला वेचे उन्हों हंडा उन्दी ओस मुसीबतानों मी मखाल करन्दी ओदे अंदर जुगता आगई तरीका आगए ओदा मानसक पद्र उचेरा हो गया रागे एक और गल्वी कहिए सुख सने अर पै नहीं जाक है सुख भी नहीं सुख दा मतलबे भी सुखांच गल्तान हो के सुखांदा गुलाम नहीं हो जानदा हो गुरू नानक मार आई दा एक बचन तुसी पढ़ दे हो दोख दारू सुख रोग पहा जान सुख ताम नहोई दोख नु गुरू साब दारू कहीं देने क्योंके कई वार जे मनोक ने आपने जीवन वेच कोई मुश्कल कोई मेनत करडी का लना दा दौर ना वेखिया होवे ते मनोक बिलकुल रियत दी कांद वरगा होंदा है शेती टाय जानदा है मजबूती नहीं दिड़ता नहीं आउंदी जीवन अंदर पर पकता नहीं हoudी जीवन दे अंदर जे मनोक दे जीवन अंदर मेनत नहीं है ना जे मनोक दे जीवन दे अंदर कोई ऐसा समा नहीं ता गुरू गरंसा मारा जाक दे ने ए बंदा विलकुल मिटी दी टे रिये एदे पले काखनी ना एदे अंदर द्रिड़ता आएगी ना एदे अंदर त्याग करन दी पामना ना कुर्बानी दी पामना ना चड़ती कला ते सोख रोग पाया इस करके शब्द वरते है पी बहुत यहां सूलता देके नू वेखलाओ सोखी सोखे नू मिड़दे जान एद विलासी हो के आप भी बरबाद हो जाएगा नू बरबाद करनी लोड़ नहीं नू सूलत दे देओ मान चाहिए हैं सूलता क्योंके मानदा कोई लेवल है नहीं जिनना को जो देई जाओंगे और नहीं एसदा सत्या नाश करदा जाएगा विलासी हो जाएगा विकारी हो जाएगा पदार्थां दे चसके पोग पोगे आप भी खर्चो हुंदा रहेगा हुने सनू ए लगदा है पी मैं पोग रहां पदार्था मैं खा रहां मैं पैन रहां मैं हंडा रहां गुर्णट साहज़ हो जाने नहीं को फार्क पाधार्त उनुं को फरक प्रक प्रक प्रक्र जितने भी पोगते विलास कीते ने तेरा जीवन दुबर हो है इननों की फर्क पे है आज तक संसार वेच क्रोध बुड़ा नहीं होया क्रोध कमजोर भी नहीं पे है पर क्रोध ने किनी दुनिया कमजोर कर शड़ी है आज तक संसार दे अंदर काम कमजोर नहीं होया दुखी नहीं होया, बुड़ा नहीं होया, मर्या नहीं पर किनी दुनिया इस नर्कवेच पैके खत्म होई है संसार दे अंदर हंकार का दे बुड़ा कमजोर नहीं होया ना ही उसनों कोई रोग लगे है पर हमकार वे सपई होई दुनिया के में एक दूजे दा कौन वा रही है गुरू गरंचा माराज के इन्दे कौन किनों पोगरे यह ते गल्श पष्टी है पर तैनों नहीं समझा ही ते किया था तेरे अंदर पुले के भी मैं कर रहे हैं नहीं यह सब तैनों पोगरे यूज कर रहे हैं इस करके दातार तानुगरू गरंचा माराज सचे पाथशा जी बक्षिश कर दे हैं कि इन्दे ए है परम ए है पुले का जिमें हने रे चपई होई रसी साप नजर आउंदी है जे में मिर्ग नू रेत दा लिश्क दा टिबा पाणी नजर आउंदा हिरन नू जेस तरह कोई मनुख द्रख दे परशामे नू भड़नी कोशिश करे ठीके से तीके नड़ है मनुख तेरे मन अंदर ए परमहन पी मैं सदीव काल हमेशा वास्ते संसार दी मलकीयत नू मान सक मैं हमेशा वास्ते न चसक्यां चपए के आत्मक मान सक सोख ले सकदा मेरा जीवने में संतुष्ट ते तसली वाड़ा हो सकदा है यह होई असली जीवन है ऐसे अनगिन तो पुले खे तेरे मन अंदर परे पाए ने बहुत सारे तानगुरु अमरदास महराज सद्गुरु जी उस्वेड़े गोईदवाल साब रहें दे सन पाटसाइबाना ने आपनी बाणी बेचाखे है गोबिंदवाल वैसे बाणी दे अंदर शबद गोईदवाल ली गोबिंदवाल वरते है गोबिंदवाल गोबिंदवाल गोबि तीर बिपास बनायो बिपास केंदेने ब्यासा द्रियान द्यास द्रिया दे कंडे ते तानु गुरू अमरदास महराज उस अकाल पुर्खवाई गुरू दे एक नाम घ्यान दी विचार द्रिड करवा रहे ने ते पटाने आखिया भी साथ गुरू सचे पाध्शा इना ही थ एक काल पुर्खवाई गुरू दे नाम घ्यान नाड जोड़ दे ने मनुखता नू इमें लगदे जिमें असी सही माइनिया वेच रबदी नगरी चागए होई है साथ गुरू तान गुरू अमरदास महराज इते बिराजमान ने लहाउर दा रेड़ वाड़ा है एक व्यक्ती नौ जवाने जवानी दी देलीस तक पहुँच देया क्योंकि जदों जीवन अंदरों खोश टकाने लग दिये जिन्दगी तबाई वालवाद दिये जिते मनुख दे जीवन अंदर जोश दा उना बड़ा जुरूरी है उते खोश दा उना बड़ा जुरूरी है क्योंकि होश ही जोश नू सही टांग दे नल वरतों वेच ले आ सक दिये ते जे लग दे पल्ले ताकत दे बहुत दे अकल नहीं है तां ओ ताकत जड़ी है ओ बरबादिया नुकसान दे तबाईया दा सादन बन जान दीए ओ कोई लाब कोई फैदा मनुख नो नहीं दे सक दिये तलवार स्याने मनुख दे अतवे चोवे तां किसे दी रखिया कर देगी मूर्ख दे अत्वे चोवे ते कतल कर देगी फरक ये नहीं है है तां लोई देगी टुकड़ा पर जी दे अत्वे चे ना डपेंड हो दे ते कर दे निर्बर कर दे पी वो बंदा के हो जी मात दे के हो जी अकल दे जे तो मुर्ख दे अथवेच है ते कतल करेगा बेगुनामानों मारेगा खून डूलेगा अत्याचार ते जल्म होएगा जे अकल मांद दे अथवेच हो दे अंदर दर्द उना फि बेगुनाम मार रहे ने में बचामा उने राकी कर लेने ते मूर्ख दे तलवार टाल बन जान दीए ते मूर्ख दे तलवार कतल कर दीए फरक इन है परक किये तो दूआ दे अथवेच लोई दे टुकड़े तलवारा पर दूआ बंदें दी मत वकरी वकरी है उस मत दे साब दे नार एक मौत देन वाली चीज रखेया कर रही है उस मत दे साबना लेक आदमी उस तलवार देना मौत दे रहे है संसाथ जिदा मतल बेहुई है ना पि एक दे पले जोश है अकल सोजी ग्यान नाम दी कोई चीज नी दया नाम दी कोई चीज नी एक दे कोड़ ताकत है उवी तलवार चोख सगदा है पर उदे पले सोजी है ग्यान है उन साड़े सारे कोड़े जबान रबने सानु दिती ये बोलन वास्ते पर जिनने सियापे ने सारे हैते जबान दे ही ना वी वी साल दी, पक्ची पक्ची साल दी गल साडे चेते चैब फलाने ने मैनो किया कह sut साडेय उनों चेते ने पियने कीया कह बस कैन सुन दे वेची एनिया उल्जना खड़िया उगयाने पि लफजा दे माइने कडड़ के अगे तो अगे जिमें गालत उर दिये है ती जबान नी किसे नाल चंगा बोल दियो किसे दे दोख वेच श्रीक हो जाओ उन्हों लगदा है पि ए बंदा मेरा मितर है ते आपने अनुमी कोई ऐसा शब्द बोल दियो पके वहरी बन जान दे अपनी मत दे मताबक जैसी एदी वर्तों हो गई तैसा सदा प्रबाब दूजियां उते पह गया ताहिता गुरू साब ने शब्द कहरें बाणी अंदर नान को फिका बोलें तान मान फिका होए किन्दे तू जदो फिका बोल देता ना आपनी जबान तो ते तेरा तान भी फिका हा ते मान भी फिका हो जाना तेरी एक जबान ने तेरे सारे जीवन उपिक कहां कर दे गया गलत बोल के जदो तू दू दू दुबारा पामे 10 साल बाद उस बन्दे दे सम्ण जाए तो ने वेख दे आँ सार नो तेरी मिलना ही नहीं चाहूंदा तुसी परे हो जाओ मैं तो अड़े कुणों की लेने आपा पहला मी ते मिले सी ना उदो में नतीजा कोई बहुता चंगा नहीं सी निकले या तो अड़ी कई हो इगाल मैं नो रड़क दी है मैं तो अड़ी शेकल वेखना पसंद नहीं करदा तान मान फिका कोई फिको फिका सदी है गुरु कैंदे ने केंदे ने यार उता बोल दा ही चंगा नहीं तो दी ता बड़ी जबान माडी है उन ता फलानी जगा चूटी गौाई देती बंदे नहाक मरवा देते उने फलानी जगा बढ़ी बढ़ाई खेड वगार देती इड़ा पैड़ा ते कोजा बोलो नो बोले उत्थे भी उस बंदे नो फिका करके याद कीता जाना फिके फिकी सोये हो दी सारी शोबाई फिकी है इसकरके तान्गुगन कारण की एक अपनी जबान को मिठा पगतकभीर साब जी ने जो शब्द क हैए आज आपां बेठे पड़ रहे हैं सून रहे हैं वचार रहे हैं ग्रुअरजं साब जी शुचारन कीता है साड़ी जिन्दगी नो सेध देन वाड़ा को पदेश है महराज साड़ा पला लोचदे ने सानु सही मारिव दसदे ने इस करके हजूर दे मिठे बोल आजवी आपां पाड़ रहे हैं सुन रहे हैं ते विचार रहे हैं एक एही फरके गुरु महराज दे शुबा वेच में ठास है गुरु साब जीदा नाम लेना सानु चंगा लगदा है गुरु अर्जन साब जीदे जीवन दी गल करनी चंगी लगदी है उन्हादी बानी पढ़नी ते सुननी ते विचारनी चंगी लगदी है क्यों कि उन्हादे बोला वेच साठे जीवन दा साच लुके है साठे पले दी गाला लुकी है जेस करके आसी बड़ी पाम नाड बड़े प्यार नाड उना दी बाणी नाड साँच बना उन दा यतन कर रहा है फिके बोलों आसी चेते नहीं कर दे यह फरके उन्हाने भी अपनी रसनातों के है पर उन्हा दी रसनातों निकले गोई लफज साठी पले आईदे लफज ने जो भी शब्दों ना कहे जो उपदेश उन्हा देता उस साठे पले दा देता तो स्वाल वर्तों दी यह दो आपास या तो ये बंदा वर्तों जो रबने ताकत देती है सानू वो दी असी वर्तों बोलन दी ताकत देती है असी है दी वर्तों के में कर देया वेकन दी समरताओं ने सानू देती है असी है दी वर्तों के में कर देया सुन दी ताकतों देती है दी वर्तों के में कर देया वर्तों मनोख करदाए अपने ग्यान इंद्रियां दी ए स्रीरक ताकतां दी अपनी मातनाड अपनी बुद्धनाड ते जे पैड़ी माते मनोख दे अंदर ते सुवर्तों नहीं हो सकदी दुरवर्तों ही होएगी ते जे चंगी माते मनोख दे अंदर मनों खापनी है ना ताकता ना अपना पला कर लएगा दूजी अंदा भी पला करेगा सद्गरु माराज तान गुरु अर्जन साब जी फुर मौंदे ने केंड लगे तेरे अंदर जड़े पर्म टिके हो एने ना भी ए सोख मैंनो एना चस्कियां चो तमाशियां चो मिड़ सकता है ये तेरा पर्म फोका है पुली खैती रहे कर पर क्योंके तैनुसाच लगदा है इस करके तूं सारा कुछ कारी रहे है मैं जिकर कर रहे हैं सम्भी हो पाही दा नाम सी पाही प्रेमा उदा प्रेमा नाम है जवानी दी देलीज ते पैर रखेया वड़ेयां दा साया सिरतों उठ गया दौलत सी कार्च मान सतकार सी आले द्वारे च उन उने वरतेया ते हंडाया रज के मानेया और ऐसी कुछ संगत वे चपस गया जिते माननू रोग लगदा है सब तों पहला चस्किया वे चपए होई बंदे दा मान रोगी उन दाए फिर तान रोगी उन दाए मान विलासी है ते तान रोगी है इतनु तका आलत पहुँच गई भी दौलत भी खर्च कर देयां कर देयां खर्च होई जानी सी जाइं गवाच गई जदो तान वी रोगी होया दौलत वल्लों मी खाली हो गया मितरा ने साथ शर्द दा कोड दी बिमारी दा जिकर कीता है लिखारियां ने पी तान नू एक होज़ा रोग लगया बदबोवा उन दी सी स्रीर चौं कोई नेड़े ने इसी जान दा किसे ने तरस करके जे कोई रोटी भी देनी तो भी दूरों पड़ोनी पी शूत दा रोग है कोई नमी मुसीवत ना खड़ी हो जाए उनना समया चेना रोगां दे इलाज बिल्कुल ना मलूम थोड़े बहुत विरले टामी जगा ते उन्दे सन आम करके नहीं सन उन्दे गुरू अमरदास महराज कोड़ाया सद्गरू गुरू अमरदास महराज ने सिखां दी ड्यूटी लाई पी एदी संबाल तुसा करनी है एदी स्रीर दी सफाइदा ख्या लखना दारू दर्मल देना और दूसरी गल इन उस संगत वेच जरूर लेके आउना होडी होडी जित थे तान करके ओठीक हो रहाए आसी मान करके भी ठीक हो रहाए आसी क्योंके मान दे रोगदा इलाज चंगे विचार इने और कोई नहीं बिमार भी बंदा मान करके माडे विचारा नाड उन दे ते तान दुरूस थे चंगे विचारा नाड उन दी जीडि काट सानू डौक्टर स्रीर कताओर थे मैसूस कर दे उननों दुआईया नाड पूरी करन दी कोशिश कर दे ती द्वाईयां दे नाड ओ वीकनेस ये दे अंदरों कड़ दिती जाए ओ काट जड़ी ये दे सरीर अंदर जड़ी भी चीज़ दिये ओ द्वाईय नाड बारों डोस दे के पूरी कर दे हो चंसानों चंगी खुराक खान ली कहीं दे है चंगे मौल वेच रहें ली कहीं दे है कुछ प्रेज दा सदा है कुछ चीज़ां एक्सरा दा सदा है पि ए तुसी खानिया ने तुसी यूज करनीया वरतनिया ने ए इलाज दा एक प्रोसेस है एक टांग है ठीक ऐसे तरह मानदे रोग दा भी एक इलाज है ओ इलाज ए बंदा चंगी संगत वेच बैठे चंगे विचार सुने चंगा कुछ जानन दी कोशिश करे चंगा कुछ सोचे आपने आप वेच कुछ तबदीली पैदा करे आपने आप तो पहले जीवन तो हटके ओ तांदरुस्त हो जाएगा मन करके मानदे बिमार लोग आले द्वाले बिमारी फलाओं देने एक शूत दा रोगी कहलो पी जिते वी माड़ी संगत मिले की जिते बंदा बैठेया ओते जीवन दे अंदरुस्त गोण कटने शुरू हो जानगी अंदर बुराई सिर चुके गरीब नवाज तानगु अमर दासमाराई दी रहे मतनाड ओदा मानवी ठीक होया ते तानवी ठीक होया उनदातार उनों पुश देने पी ये दौलत ए सब कुछ तेरे कोड सी की ऐसा वापरिया कैन लगया जी बस मानू लगया पी बड़ा सोखे दे वेचे बड़ा सकून है मैं हंडाउंदा तुरिया गया हंडाउंदा तुरिया गया आकर तानवी रोगी होया थे दौलत भी खत्म होई वैसे बाणी चना एक बचने पगत साहबान ने विचारंग कीता होया उकें देने खस्म मरे ताव नार ना रूगा उन्वे को जेड़े सजन आकदे ने भी बाणी नो विचारंग दी लोड की है वोई दे अर्थ की करनगे फिर खस्मदार ते पती पती मर जाए मालक मर जाए ताव नार ना रूगाए और तने ही रोंदी उन्वे दा की मतलब निकले है पती कितना भी पामे पतनीनों ने बहुत तसीये ते दुख देते होना पोख ते दुख वकाया होगे फिर भी ओदी आखा नाम होई जादियाने पी आखर एक सबन दे टोट गे है कोई इन्वे पत्थर देलते हुंदा ने बहुग इंती संसार दी जड़ी है वो इस गाल उते दुख पर गट करेगी पी चलो जीवन माडा सी हो दा पर एक इनसान दा तुर जाना माईने दे रखदा है ना संसार दे विचों जेडे सजन आख दे जी लोडी की ये बाणी दी उननों पता होना चाहिदे फिर बाणी दे शब्द की दे ले लिखे ने ते एदा की माईना बनदा है नुके में समझांगे इसी जे बाणी नो असी विचारांगे नहीं अगले पिछले शब्दां वाल गाऊर नहीं करांगे सद्गरू जी ये थे शब्द तो खस्म वर्त देने मालक वास्ते ते नार वर्त देने माया वास्ते खस्म मरे तो नार ना रोवे उसर खवारा औरो होवे बंदा मर जानदा है मालक तोर जानदा है दौलत दे राखे होर बंड वास्ते तियार बर तियार खड़े उन्दे ने माया नो दौलत नो पदवी नो कोई गाम नी ओना भी मेरा मालक तो ओढ़ा क्योंके उदे कोड़ता हुर बहुत ने किसे ने कार नहीं करना भी मैंनो नहीं चाहिए दी नहीं कहना है पदवी आ पांकी करनी है किसे नहीं कहना भी जबी सारी तानत싸 baik सब्सक्राइक हर वेले उचस्किया दे नर्क वेच ढगा रहीं दा है वो जान दे विलासाउ वेच खचत रहीं दा है आपना मानवीरोगी कर लहीं दा है ते तानवीरोगी कर जबी पिछले स्विये वेच महाराज ने शब्द वरते ऐसी नvine माया क्रिमі माया दा कीडा उपकारा नुप पुला चुके हे मानसक और आत्मक तौर ते गुणातों सखने कंगालो चुके गरीबो चुके मनोख माया दे कीडे सिमर स्वामी एक करी तो माया दा पदार्थ दा ही कीडा बनके रह गे सत्गुरू सचे पाथ्षा जी सत्गुरू माराज बाणी वेच इनु जदों विकार दी पावना वेच विकार दे अर्थां वेच बियान कर देने तो दों है मंदे पासे दी लगन नहीं ते असी सारे जिन्हें मी जी रहे हैं न संसार च लगन करके जी रहे हैं संसार विच सानु जी आपने आपनी सुसैटी आपनी कौम मेरा तरम मेरा देश मेरे लोग मेरी पाशा मेरा कल्चर की ये मोहीत है ये अटैचमेंट है ना जड़ी सांज है पामे आपने परवार नाड़े मित्रा नाड़े रिष्टेदारा नाड़े देश नाड़े स्टेट नाड़े आपने तर्म नाड कौम नाड पाशान एजड़ा सबंदे एज सबंद मोहीता है मोतों बिना इस सबंद नहीं हो सकदा रब ने मोह साठे अंदर पैदा कीता है इसे करके ये दुनिया चाल रही है बिना मोतों ये दुनिया काखवी नहीं पथर हो जाएगा बंदा जी दे अंदर कोई आपने आ प्रती पाम नहीं पैदा नहीं होएगी उनों फरकी नहीं समझावना भी मेरा की ये संसार्ज होता गर्ज निजी गर्ज दा पुतला बनके स्वार्थी बनके रह जाएगा तो मो जेड़ा है या काल कुर्खदा देता हो या जिसकर के आपसी जीर है साधी साध़ साधी अटैचमेंट साधा संद आड़े दौरे नल बनेआ होया है जी मो नहों बनने ते जीवन अंदर ते कख़ईना होए जनाम ये संसार्दा पसा रहा है आपसी अटैचमेंट सांज नाली चल रहे है नहीं ते नहीं चल सकता पर एस मोनू सद्गुरु माराज जदों एदेतों बचंदी प्रेर ना कर देने जाए कहिंदेने भी तुमो वासो के गर को रहे हैं जे मैं आजदी इस पंक्तीचे शब्द वरते है उते मोद अर्थ है माडे पासे दी लगन तेरे अंदर लग गई है तो गल्त पासे अपनी सांज अपनी अटैचमेंट बना लेए एस पासे तु गर को जाएंगा उते पाव है उस सबंद दे विच गर को जाना पाव है पी माडे पासे वाल तुर पैना उल्टा सुबारा खलेना अपने अंदर यही फर्क है दातार जी मुबार्क बाणी वेच आख देने ए शब्द बड़ी वार सद्गुरु महराज ने बाणी दे विच मोद पर थाई वर देने उन सद्गुरु दे दो कारण दासे देने कें देने प्राम मो के कूब गुबार परियो है इदा अर्थ कीता है विदवान जना ने माया रंग बिरंग करत माया दे प्यार दे रंग अनेका तमाशे बिरंग करदा हैं तु ते प्राम मो के पर्म ते मो दे कारण कूब गुबार परियो हैं तु हनेरे कुवेच अगे आंता दे हनेरे कुवेच डिगओं हैं तेनु सोद बोदी कोई नहीं अग्य कहीं दे नहीं इता गब गाबदार थे नहांकार इता गब अकाशन मावत मनों के अकाश तक भी समौदा तरती तो लेकिन असमान तक भी तेरा कद जिड़ा है तरती तो लेकिन असमान तक भी म्योदा समौदा नहीं तो इनी हो मैं तेरे अंदर इनना अहंकार है तेरे जीवन अंदर इता गब अकाशन मावत सद्गरु आकदे नहीं इनना हंकार पी अकाश ताहीं तो समौदा ही नहीं आपने आपनों इना वड़ा ते ना उच्छा समझन दा पुले खा तू पाढ़ ले है कहिंदे ने बिष्टा अस्त क्रिम उदर पर यो है आपने अंदर चाहा तुमार तू है कि गंदगी दे आप उतले आप बिष्टा अस्त हडिया दा टांचा है तू किर्म चांद कीड़े तेरे खून ले वेच चकर काट रहे ने तेरा जीवन चाल रहे है बिष्टा अस्त क्रिम उदर पर यो हैं एदे नाड तू पर याँ हैं तू हैं कि तेरी आपनी समर्था तेरी नेजदी समर्था कि नहीं के मानता है इस गल्दा तानगरू अंगद साब सचे पाथिशा जदो खडूर साब दी तरती दे सुभाई मान सान हमायू ने शेर शा सूरी दे कोड़ों हार खाके दौड़या आरे हैं हमायू बाबर दा पुतर है शेर शा सूरी ने दे कोड़ों राज खोले है जांग होई ए हार गया ए पजया जा रहे है बियास द्रिया दा पत्ण गोईदवाल दे कोड़ों ने पार कीता ए पत्ण बड़ा पुराना पैंदास इस से करके इस एन सेंटर वाड़ी जगात माराज ने नमा नगर बेचाया खडूर साब तो बहुती दूर नहीं है ए नगर उदो तानगरू अंगर सामाराज खडूर साब राज मान सान उत्धे आजकाल गुरदवारा है मल अखाड़ा नाम तो ही एक आल से तो जान दिये पी मल कहीं देने पहल वाना नो पल वाना नो कुष्टी करन वाड बेचाया नो ते अखाड़ा लगदा उना दा जिते ओ दंगल कर दे सान कोड कर दे सान साथ गुरू तान गुरू अंगर सामाराज ने बड़े महान कार्ज कीते एक ता उनने पहला सेख स्कूल जेडा सीना उखडूर दी तर ती ते कायम कीता बचेया नो हार वर्ग नो तर दी होते क्योंके पहलों विद्या ते ग्यान ते पार्त दी तर थी ते काबज सी एक तेर जिनू पुजारी क्या जानदा से वही पड़ाओं दा सी ओ अखरी विद्या पड़ाओं दे नाल नाल आपने चेले ज्यादा बढ़ाओं दा कर्मकांडी विद्या पड़ाओं दा गुरु महराज ने विचार कीता, जिनना चेर अखरी विद्या कोल नहीं है, इनसान उनना चेर समरत नहीं हो सकदा, उनना चेर उदी सोच विचार नहीं कड़ी जान दी, एह होना बहुत जरूरी है, समय दे लिहाज नाग। तो पहला सिक्ष स्कूल जेड़ा सी महराज ने उते काइम कीता, गुर्बों खी दिया, कलासा चलाईया, उनना विच बचेया नो महराज आप भी विच बैटके पड़ाओं दे सान। ते दूज़ा एक महान कार्ज कीता, माला खाड़ा, नो जवाना नू आपना बाल संबालन लई, आपनी ताकत आपने जोश नू सही रादे होते वरतन वास्ते, महराज नो ना दे दंगलों ना दे या कुश्टियां करवाईयां पी ए अपने स्रीर दी ताकत आपनी जवान आपनी उमर समाड के रखन